गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? आई होप सभी बहुत अच्छे होंगे। Today is eleventh of January 2023 और डे है वेंसडे। चलिए आज के दिन की जो शुरुआत है वो करते हैं एक probability से रिलेटेड क्वेश्चन की, जो कि पहले जो वो एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो टेंथ क्लास के बोर्ड में जो वो ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो हम लोग जो वो probability को जो वो यहाँ पे थोड़ा सा डिटेल में जो वो डिस्कस करेंगे। आ, ये जो क्वेश्चन है यहाँ पे लिखा भी है देखिए नीचे कि C B S E two thousand twelve N C R T exemplar. तो आ, इसको जो वो डिस्कस करेंगे, लेकिन इससे पहले जो वो थोड़ा सा डिस्कस करते हैं कि पिछले कल जो वो टेन जनवरी को क्या था। दस जनवरी को आप सभी को पता होगा कि दस जनवरी को हम लोग मनाते हैं वर्ल्ड हिंदी डे, जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए। वर्ल्ड हिंदी डे जो वो हम लोग मनाते हैं हर साल दस जनवरी को, ठीक है। जो वो इंटरनेशनल लेवल पर जो वो पूरे आ, मतलब कि बहुत सारे कंट्रीज़ में जो वो मनाया जाता है। इसका जो उद्देश्य है वो क्या है कि विश्व भर में जो हिंदी के जो जानकार हैं उनको जो वो मतलब कि जो दुनिया भर में फैले हुए हैं, ठीक है, उनको जो वो एकजुट करना जो वो इसका उद्देश्य है और हिंदी की जो आवश्यकताएँ हैं उससे जो वो अवगत कराना लोगों को, ये जो वो इसका उद्देश्य है। या हिंदी भाषा से दुनिया का जो दुनिया को अवगत कराना, हिंदी को प्रोत्साहित करना जो वो इसका उद्देश्य है, ठीक है। तो वर्ल्ड हिंदी डे को आप याद रखिए, दस जनवरी को हर साल जो वो ये मनाया जाता है। और हमारे भारत में जो वो नेशनल हिंदी डे मनाया जाता है वो मनाया जाता है फोर्टीन सितंबर को, आप सभी को पता है। क्यों मनाया जाता है फोर्टीन सितंबर को ही? क्योंकि फोर्टीन सितंबर 1949 को जो वो हिंदी को जो वो एक आधिकारिक भाषा के रूप में जो वो इसका मतलब कि दर्जा मिला, क्योंकि भारत में जो बहुत सारे जगह पे जो वो हिंदी बोली जाती थी, तो इसलिए जो वो इसको एक राजभाषा जो वो डिक्लेयर किया गया। लेकिन फोर्टीन सितंबर ही क्यों, ठीक है, तो इसके पीछे जो वो एक आ, नाम जो वो आपको याद रखना है जो है राजेंद्र सिंह का, ठीक है। हिंदी के जो वो एक बहुत ही बड़े साहित्यकार हुए राजेंद्र सिंह का जो वो फिफ्टियथ जन्मदिन जो वो आ, था उस दिन फोर्टीन सितंबर 1949 को, तो इसलिए जो वो इस दिन को जो वो बहुत ही खास माना गया, बहुत अच्छा माना गया हिंदी दिवस के लिए। तो ये भी बातें जो आपको पता होनी चाहिए। चलिए आते हैं आज से अपने टॉपिक पर सीधे ही। तो यहाँ पे क्वेश्चन लिखा है, जैसे कि यहाँ पे एग से रिलेटेड क्वेश्चन है, तो आज के दिन की शुरुआत जो वो आमलेट से करते हैं, ठीक है। <laughs> चलिए आमलेट से नहीं, अंडों से रिलेटेड probability वाले क्वेश्चन से करते हैं। तो यहाँ पे लिखा है कि the probability of getting a bad egg in total, total लिखा है यहाँ पे, total 400 is 0.035, the number of bad eggs in the lot is, ठीक है। तो काफ़ी अच्छा क्वेश्चन मुझे लगा है। देखिए अंडे की जो यहाँ पे आपको ट्रे भी दिखाई दे रही है। तो इसमें जो वो आपको काउंट नहीं करने है कि कितने अंडे हैं, कितने एग्स हैं। इसमें बोला गया है कि एक probability दी गई है। देखिए probability ऑफ गेटिंग जो बैड एग्स हैं, जो ख़राब हो चुके एग्स हैं, उनकी जो probability है वो गिवन है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री फाइव, ठीक है। तो इसने बोला कि और टोटल अंडे कितने हैं, टोटल फोर हंड्रेड है, तो फोर हंड्रेड में से जो वो zero point zero three five जो आप ऐसे बोल सकते हैं कि ख़राब है, ठीक है। तो इसने बोला नंबर ऑफ बैड एग्स कितने हैं, ये तो probability दी है, ठीक है, मतलब कितने परसेंट बोल सकते हो, इतना जो वो फ्रैक्शन में बोल सकते हो, ठीक है। आपको पता है कि probability जो वो, देखिए जो मैं यहाँ पे पॉइंट बताता चलूँगा वो जो वो ऐसा समझ लीजिए कि टेंथ क्लास बोर्ड के लिए जो वो मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, या आप अगर किसी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसमें probability पूछी जाती है, मैथ्स पूछा जाता है, तो भी आपके लिए जो वो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। तो आपको जो सबसे पहले तो याद रखना है कि probability जो हम लोग निकालते कैसे हैं, किसी भी इवेंट की probability, किसी भी चीज़ के आने की जो probability होती है वो जो वो हम लोग निकालते हैं फेवरेबल आउटकम और नीचे होता है टोटल आउटकम, ठीक है। जैसे मान लो मेरे पास जो एक सिक्का है, सिक्के में आपको पता है कि एक के ऊपर जो हेड होगा, एक के ऊपर जो वो टेल होगा। मान लो मैंने जो वो सिक्का उछाला तो आपको पता है कि दो पॉसिबिलिटी है यहाँ पे, टोटल जो वो आउटकम्स दो बनने वाले हैं। तो नीचे जो वो फेवरेबल आउटकम नहीं, नीचे टोटल आउटकम लिखूंगा जो कि दो है, या तो हेड या तो टेल, सिक्का एक ही है, ठीक है। तो ये अगर पूछेगा कि probability ऑफ हेड आने की probability कितनी होगी, हेड तो एक बार ही आ सकता है, तो वन अपॉन टू, ठीक है। बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है क्योंकि दो ही हमारे पास पॉसिबिलिटी थी। वन ओवर टू को परसेंटेज में निकालेंगे तो हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दीजिए, इसका मतलब हो गया फिफ्टी परसेंट। तो यहाँ से एक बात सीखने को मिली कि जब भी हम probability निकालेंगे, जैसे हम परसेंटेज निकालते हैं तो वो हंड्रेड में से देखते हैं, ठीक है, और वैसे ही जो वो अगर हम अगर probability निकालें, परसेंटेज जो वो हंड्रेड से निकलेगी, probability जो वो वन में से निकलेगी, मतलब कि probability वन से बड़ी नहीं हो सकती, इसको आप याद रखिए। probability जो वो वन हो सकती है, जीरो हो सकती है, लेकिन वन से बड़ी नहीं हो सकती। इसका क्या मतलब हुआ, तो क्या हम इसको जो वो प्रॉपर फ्रैक्शन मान लें? तो क्या हम इसको जो वो प्रॉपर फ्रैक्शन मान लें? नहीं, प्रॉपर फ्रैक्शन नहीं मान सकते, क्योंकि प्रॉपर फ्रैक्शन की जो वैल्यू होती है वो होती है बिटवीन जीरो एंड वन, उसमें वन नहीं आता है, जीरो नहीं आता है। जीरो और वन के बीच में जो वैल्यू होती है वो होती है प्रॉपर फ्रैक्शन की। और प्रॉपर फ्रैक्शन क्या होते हैं? प्रॉपर फ्रैक्शन होते हैं जिसका न्यूमरेटर जो वो छोटा होता है और डिनोमिनेटर बड़ा होता है, ठीक है। जैसे एग्जांपल थ्री ओवर फाइव, तो इसकी जब जैसे वैल्यू निकलेगी, क्योंकि टोटल आउटकम नीचे होगा उससे तो कम ही होगी या उसके बराबर हो सकती है, लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है कि जीरो भी हो सकती है, वन भी हो सकती है। इसका मतलब है कि प्रॉपर फ्रैक्शन नहीं मान सकते। आप ऐसा बोल सकते हैं कि जीरो हो सकती है, प्रॉपर फ्रैक्शन में आएगी, लेकिन इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में नहीं आ सकती। क्यों? इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में सिर्फ एक ही जो वो पॉसिबिलिटी है, जो है जैसे फाइव ओवर फाइव, जैसे पाँच में से पाँच आने की probability जो वो है, जैसे मेरे पास जो वो एक ही जो वो एक कार्ड है मेरे पास, उसमें जो वो पाँच लिखा है, एक ही कार्ड है, ठीक है, एक ही बॉक्स में जो वो एक ही कार्ड है, तो मैं बोलूँगा कि probability ऑफ पाँच आने की probability, तो पूरी probability है, एक ही कार्ड है, वन में से वन, तो ये जो वो कौन सा फ्रैक्शन है, प्रॉपर फ्रैक्शन नहीं है। जब न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर सेम होते हैं तो आपको पता है वो इम्प्रॉपर फ्रैक्शन कहलाता है, ठीक है, वो इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में काउंट किया जाएगा। तो आई होप आप समझ गए होंगे। तो probability की जो वैल्यू होगी वो जीरो हो सकती है, वन हो सकती है, जीरो के बीच में भी हो सकती है, इसको आप याद रखिए। वन का सीधा सा मतलब है कि अगर न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर आर बोथ इक्वल, ठीक है, और अगर जीरो का मतलब है कि वो इम्पॉसिबल है। जैसे एग्जांपल के लिए मेरे पास एक थैला है, उसमें पाँच पाँच रुपये के सिक्के हैं पाँच, ठीक है, जितने भी हैं, ठीक है। अगर मैं पूछूं कि इस थैले में से मैं बिना देखे जो वो एक रुपये का सिक्का निकालूं, अच्छा एक रुपये का सिक्का तो था ही नहीं उस थैले में, तो इसका मतलब वो तो इम्पॉसिबल है। तो probability कितनी हो गई एक रुपये के सिक्के की, जीरो, ठीक है, तो जीरो हो सकती है, ठीक है। आई होप आप बहुत अच्छे से सीख चुके होंगे कि probability क्या होता है। एक छोटा सा जो आपको मैं और बता देता हूँ ताकि इस क्वेश्चन को जो आप कर सको। देखिए probability में क्या होता है कि जीरो और वन के बीच में होगी। तो अगर मैं बोलूँ कि किसी चीज़ के जैसे एक एग्जांपल हमने बहुत अच्छा लिया कि हेड और टेल, ठीक है, एक सिक्का है, तो मैंने हेड की जो probability निकाली वो आई थी वन ओवर टोटल टू थे, ठीक है। अब हेड न आने की probability कितनी होगी, न आने की, क्योंकि वन में से देखी जाएगी तो न आने की जो वो आधी बच गई, fifty percent, fifty percent chance वो आने के हैं, फिफ्टी परसेंट ना आने के हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर हमारे पास वो किसी इवेंट के आने की probability जो वो गिवन है, तो जो वो उसके न आने की probability जो वो कैसे निकलेगी, वन में से उसको माइनस करके निकल जाएगी, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ कि हम लोग जो वो एक फार्मूला जो वो यहाँ से तैयार कर सकते हैं कि probability ऑफ किसी के आने की और प्लस probability ऑफ न आने की, आ, वो जो वो किसके बराबर हो जाएगा, वन के बराबर। तो ये जो वो क्वेश्चन पूछा जाएगा आपको एग्जाम में, सीधा ही एक नंबर का क्वेश्चन ए बन जाता है, ठीक है। अगर आप टेंथ क्लास में हैं, अगर आप नाइन्थ क्लास में हैं तो भी शायद जो वो ऐसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, क्योंकि नाइन्थ में, टेंथ में अगर आप किसी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तब तो एट्थ में जैसे सैनिक स्कूल हो गया, नवोदय स्कूल हो गया, ऐसे क्वेश्चन बन जाता है, ठीक है। थोड़ा सा एडवांस पूछा जाता है, जैसे सैनिक स्कूल में थोड़ा सा एडवांस लेवल तक वो चला जाता है वो, तो वो टॉपिक आपको खुद पढ़ने होते हैं। तो यहाँ पे जो क्वेश्चन है वो भी एक अच्छा क्वेश्चन है। The probability of getting bad eggs की जो probability है वो 400 में से कितनी गिवन है, 0.035 है। तो इसने बोला कि the number of bad eggs वो कितने हैं। तो यहाँ पे जो आपको क्या करना होगा, तो अगर मैं जो इसको सॉल्व करूँ थोड़ा सा देखिए, तो मैं लिखूंगा, मुझे पता है कि probability ऑफ बैड एग, तो बैड एग के लिए बी ई लिख दिया मैंने, बैड एग्स, ठीक है। तो probability ऑफ बैड एग हमारे पास गिवन है, तो मैंने लिख दिया इक्वल टू, हमारे पास हमें फार्मूला पता है probability निकालने का, बस उतना सा पता हुआ आपको। probability कैसे निकलेगी, favourable outcome upon total outcome, favourable outcome और नीचे हो जाएगा टोटल आउटकम। टोटल 400 गिवन है, तो टोटल आउटकम की जगह क्या लिखूंगा मैं, 400 लिखूंगा, ठीक है।
और probability जो वो यहाँ पे फेवरेबल आउटकम का मतलब सीधा सा है कि बैड एग्स कितने थे 400 में से, तो वही तो हमने निकालना था, यहाँ पे क्वेश्चन मार्क लगा दिया मैंने, ठीक है। मैं ब्लैक से लिखता हूँ। और probability ऑफ बैड एग्स की जो वो हमारे पास गिवन है तो इसको जो मैं लिखूंगा यहाँ पे zero point zero three five, तो ये बन जाएगा इक्वल टू और यहाँ पे हो जाएगा फेवरेबल आउटकम्स और नीचे हो जाएगा 400। अभी जो फेवरेबल आउटकम है वो जो निकालेंगे, इसको जो क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, नीचे तो यहाँ पे 1 है, कुछ नहीं है, मतलब कि यहाँ पे फेवरेबल आउटकम से कुछ मल्टीप्लाई नहीं होगा। 400 को जो वो दूसरे साइड इसके साथ जो वो मिला दो, मल्टीप्लाई कर दो, तो आपका आंसर मिल जाएगा। तो हमें लास्ट में क्या करना है, सिर्फ 400 मल्टीप्लाई बाई 0.035, तो आपका favourable outcome number of bad eggs जो वो निकल जाएगा, 400 मल्टीप्लाई बाई 0.035। तो मैं यहाँ पे कर लेता हूँ एग्स के ऊपर 400, अच्छा वहाँ वाइट से लिख रहा है, ब्लैक से लिखते हैं, 400 मल्टीप्लाई बाई 0.035, तो ये हमारा आंसर आ जाएगा इसको सॉल्व करने के बाद। देखिए बिल्कुल, अ, सिंपल सा जो वो यहाँ पे, अ, ट्रिक है कि कैसे जो इसको सॉल्व करें। देखिए, अ, आपको जो वो क्या करना है, अच्छा एक मिनट रुक जाइए, अ, हाँ मैं फिर से लिख लेता हूँ एक बार, 400, एक minute, yes 400 multiply by zero point zero three, sorry zero भी यानी बीच में, तो ये जीरो है, 35। तो इसको देखिए कैसे सॉल्व करना है। एक तो बिल्कुल सिंपल सा ट्रिक है, अगर आपने जो वो अच्छे से पढ़ा है, अ, डेसिमल के बारे में, तो आपको पता है कि यहाँ पे दो जीरो है, तो इसका मतलब है कि यहाँ पे जब डेसिमल हटेगा तो नीचे जीरो आएगी, जीरो से जीरो कट जाएगी, तो दो जीरो का यहाँ पे मतलब है कि ये डेसिमल दो डिजिट आगे चला जाएगा, मतलब कि यहाँ से यहाँ से यहाँ आ जाएगा। तो इसका जो सीधा ही बन गया, मतलब कि दो जीरो हटाई तो यहाँ पे बन गया 3.5, ठीक है। ये तो एक ट्रिक था। तो 3.5 को जो वो सीधा ही हम लोग जो वो, अ, 4 से मल्टीप्लाई करेंगे, क्योंकि जीरो तो हमने हटा दी, ठीक है। तो ये तो चलो ठीक है, लेकिन इसको जो वो सिंपल तरीके से कैसे करेंगे, तो ट्रिक है, तो आपको अगर समझ आ गया तो तो बहुत अच्छी बात है, नहीं समझ आया तो ऐसे देखिए। देखिए अगर मैं यहाँ से डेसिमल हटाऊँ तो 35 के नीचे जो वो क्या लिखूंगा, डेसिमल के बाद 3 डिजिट है, 3 जीरो मैं यहाँ पे चिपका दूंगा, दो जीरो से दो जीरो तो कैंसिल हो गई, ठीक है। यहाँ पे बचा 4 और मल्टीप्लाई में बचा, यहाँ पे देखिए ध्यान से 35 ओवर 10, इसको आप काट सकते हैं, लेकिन काटने की भी ज़रूरत नहीं है ज़्यादा। तो यहाँ पे आप क्या करें, इसको डेसिमल में फिर से लिख लेते हैं, 3.5 लिख दूंगा क्योंकि, क्योंकि 35 ओवर 10 है तो 3.5 लिखूंगा। अब आप जो वो क्या करिए, 3.5 को मत करिए, ठीक है। अगर आप थोड़े से डेसिमल में एक्सपर्ट हैं, डेसिमल में आपको थोड़े से टेबल पता है, हाफ का 3.4, ऐसे जो आपको थोड़ा सा नॉलेज ज़्यादा है तो आप 3.4 को सीधा ही कर लो 4 से, ठीक है। कैसे करना है, फोर थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व आ गया। अभी जो 5 है ना ये हाफ है, हाफ कितने हैं, 4 है, तो 4 हाफ का मतलब है 2, तो twelve plus two fourteen answer आ जाएगा। लेकिन इससे अच्छा था कि आप क्या करते हैं यहाँ पे, आप जो वो 35 को 4 से कर देते हैं, ठीक है, 35 को 4 से करेंगे तो 140 आएगा। अब 140 आया तो क्योंकि डेसिमल के बाद यहाँ पे 5 था, एक डिजिट था डेसिमल के बाद, तो 0 के बाद जो वो एक डिजिट के बाद डेसिमल लगाओ तो ये ऐसे भी 14 ही आएगा, ठीक है।
तो आई होप आप समझ गए होंगे कि कैसे जो वो ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करना होता है, ठीक है। probability एक काफ़ी इंटरेस्टिंग जो वो एक टॉपिक है, इंटरेस्टिंग एक चैप्टर है, आ, जो जो वो आपको नंबर को बढ़ाता है, काफ़ी इंटरेस्टिंग बनाता है मैथ्स को, मुझे ऐसा लगता है, ठीक है। आपको कैसे लगती है probability, आप जो वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। देखिए एक जो वो लाइक लास्ट में ज़रूर किया करें, और अपनी अगर आपने वीडियो देख ली है तो प्रेजेंट लगाने के लिए जो वो वीडियो को एक तो लाइक करें, दूसरा अगर लाइक नहीं कर, करना है आपने तो कमेंट बॉक्स में नाम भी अपना टाइप कर सकते हैं, ठीक है। इससे क्या होगा कि आपकी आ, मुझे जो वो ऐसा लगेगा कि वीडियो जो वो देखी जा रही है, कौन-कौन जो वो इस वीडियो को देख रहा है। Okay, thank you and have a nice day.